आज से लॉक्डाउन का अगला चरण शुरू हो रहा है और केंदर सरकार ने अपनी गाइडलाइन्स भेजी हैं केंदर सरकार की गाइडलाइन्स के मताबिक जो जो केंदर सरकार ने उसमें धील देने के निरने लिये हैं उसके मताबिक दिल्ली सरकार ने ये निरने लिये हैं अभी तक जितनी चीजें खोली जा चुकी हैं वो खुली रहेंगी इसके अलावा बार्बर और सलून के दुकाने खोलने का निरने लिया गया है स्पान ही खोला जाएगा अभी किवल बार्बर और सलून के दुकाने खोली जा रही है आटो ए रिक्षा ये जितने ग्रामीन सेवा ये जितने वहिकल्स हैं इसमें एक दिक्कत आ रही थी माली जीए हमने कहा भी आटो में एक ही सवारी चलेगी एक बार में अभी एक परिवार से पती पत्नी और एक बच्चा अगर घर से निकले तो अब वो पती अलग आटो में बैठेगा पत्नी अलग आटो में और बच्चा अलग आटो में इसकी वज़े से कई जगे से सुझ ज़िहाव आये थे कि ये थोड़ा सा इंप्रैक्टिकल हो रहा है तो चूकि केंदर सरकार ने भी इसके उपर कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं रखा है तो इस किसम के रेस्ट्रिक्शन हम भी हटा रहे हैं। केंद्र सरकार ने निरने लिया है कि रात को नौ बजे से सुबह पांच बजे तक Essential Services को छोड़ के बाहर कोई नहीं निकलेगा दिल्ली सरकार भी वो निरने लागू करने जा रही है अभी तक ये था कि Four Wheelers में केवल ड्राइवर के लावा दो लोग बैठेंगे और स्कूटर पे पीछे कोई सवारी नहीं बैठेगी लेकिन केंद्र सरकार ने अब इस को हटा दिया है इस कंडिशन को तो दिल्ली सरकार भी केंद्र सरकार के निरने के अनुसार उसको हटा रही है मार्केट्स में अभी तक हम लोगों ने और इवन लागू किया था कि एक दिन और दुकाने खुलेंगे एक दिन इवन दुकाने केंद्र सरकार के गाइडलाइन्स में इस तरह की कोई कंडिशन नहीं है तो अब मार्केट्स में सभी दुकाने खुलेंगे पिछली बार केंदर सरकार ने कहा था कि इंडस्ट्री इंडस्ट्रिल एरिया में स्टैगर्ड टाइमिंग्स लागो किये जाएंगे तो हमने भी उसी के इसाफ से स्टैगर्ड टाइमिंग्स किये थे लेकिन अब केंदर सरकार ने वो निरने हटा दिया तो दिल्ली में भी इंडस्ट्रीज अब सारी इंडस्ट्रीज खुल सकेंगी अब मैं आपके सामने एक महत्वपून विशे रखना चाहता हूँ और इस पे आप लोगों का मुझे मार्क दर्शन चाहिए आज तक मुझे आप लोगों का बहुत स्नेह मिला, बहुत प्यार मिला, बहुत विश्वास मिला और उसी के भरोसे आज जितने काम हम लोग कर पा रहे हैं आपके विश्वास और आपके स्नेह की वज़े से ये सारे काम दिल्ली के अंदर इतने सारे काम हो पा रहे हैं मेरे पास समय समय पर काफी कठिन चुनौतियां आईं, कई बार उनके समधान नहीं होते थे, ऐसे समय पर मैं कई बार आप लोगों के समक्ष आया, आप लोगों से मार्गदर्शन लिया, आप लोगों से सुझाव लिये, कि समय समय पर आप लोगों ने जो मार्गदर्शन किया, उसको हम लोगों ने लागू भी किया, जैसे आपने कहा हमने लागू किया, कुछ दिन पहले आप लोगों से सुझाव मांगे थे, कि दिल्ली में लॉकडाउन में ढील दी जानी चाहिए कि नी दी जानी चाहिए, और दिल्ली के बॉर्डर्स को खोला जाए एक बार तो आपको लगेगा कि ये क्या पूछ रहा हूं मैं इसका एक इंपॉर्टन आस्पेक्ट है दिल्ली के अंदर करोना के केसिस काफी बढ़ रहे हैं रोज हम देखते हैं कि दिल्ली में करोना के केसिस बढ़ते जा रहे हैं मैंने इसके बारे में कहा कि दिल्ली में करोना के केसिस बढ़ रहे हैं ये चिंता का विशे तो है लेकिन घबराने की जरूरत नहीं है ये मैं इसलिए कह पाया क्योंकि दिल्ली के अंदर पिछले पांच सालों में आपकी सरकार ने दिल्ली के अस्पतालों में और स्वास्थ सेवाओं में खूब पैसा इन्वेस्ट किया है खूब नए अस्पताल खोले, खूब नए बेड्स बनाए, खूब सारे आईस्यू खोले, खूब सारे महला क्लिनिक बनाए, सारा इलाज मुफ्त कर दिया लोगों के लिए पिशले पांच सालों के अंदर दिल्ली के अंदर अभूत्पूर विकास हुआ है दिल्ली की स्वास्वाओं में आज उसी की वज़े से जब करोना की महमारी की वज़े से देश के और दुनिया के कई हिस्सों के अंदर उनकी स्वास्त सेवाएं बिल्कुल धुस्त हो गई, कॉलाप्स कर गई आज दिल्ली में बढ़ते हुए केसेज के बावजूद आपका मुख्यमंतरी आपको विश्वास दिलाता है कि अगर आपके घर में करोना हो गया, तो चिंता मत करना आपके लिए बेड है, हमने आपके लिए बेड का इंतजाम कर लिया है पिछले हफ़ते जब मैंने आप लोगों से बात की थी अभी कुछ दिन पहले, मैंने आपको कहा था कि आज की उस दिन मैंने कहा था तीन चाह दिन पहले कि आज की डेट में दिल्ली में 2100 मरीज हैं, लेकिन 6600 बेड का इंतजाम है, और ये 9500, 5 जून तक 9500 बेड का इंतज का इंतजाम होगा, ये कौन से अस्पताल में कितने बेड खा ली हैं, कितने वेंटिलेटर खा ली हैं, एक तो है कि मैं वैसी हवा में बात कर लूँ, लेकिन अब आपको एप के जरीए भी ये पता चल जाएगा, एप तयार हो चुका है, उसको कल लांच कर रहे हैं, कल लेकिन अगर हमने बॉर्डर्स खोल दिये, तो पूरे देश भर से लोग दिल्ली इलाज कराने के लिए आते हैं, क्यूं आते हैं, दो कारणों से दिल्ली आते हैं, एक कारण कि दिल्ली की स्वास्त सेवाएं आज पूरे देश में किसी भी राज्ये से या किसी भी शहर से स सबसे जादा अच्छी पूरे देश में सबसे अच्छी स्वास सेवाएं आपको दिल्ली में मिलती हैं तो पूरे देश भर से लोग इलाज कराने आते हैं और दूसरा कि दिल्ली के अंदर सरकारी अस्पतालों में सब कुछ मुफ्त है आपका दस लाक रुपे का भी अगर जैसे हम बॉर्डर्स खोलेंगे देश भर से लोग अपना इलाज कराने के लिए दिल्ली में आएंगे जो आज मैं आपको कह रहा हूं कि साड़े नौ हजार बेड्स हम लोग ने आपके लिए रख्या हुए अगर करोना हो जाता है जबकि आज दिल्ली में केवल तेईस सो जैज हैं यह बेड्स दो दूदिन के अंदर भर जाएंगे अगर पूरे देश भर से लोग दिल्ली के अंदर आ गये तो हमें क्या करना चाहिए क्या बॉर्डर्स खोलने चाहिए या नहीं खोलने चाहिए कुछ लोगों का कहना है बॉर्डर्स खोल देने चाहिए लेकिन दिल्ली के अस्पतालों को केवल दिल्ली के लोगों के लिए दिल्ली में रहने वाले लोगों के लिए दिल्ली में जो लोग रह रहे हैं उनके लिए उनके इलाज के लिए दिल्ली के अस्पतालों को इस्तेमा दिल्ली तो केरिला वालों की भी है तमिलाड़ वालों की भी है यूपी वालों की भी है बिहार वालों की भी है जारखंड वालों की भी है महराश्ट्र वालों की भी है दिल्ली तो आज तक सबका इलाज करती आई है फिर दिल्ली मना कैसे कर सकती है किसी का इलाज करने के बहुत सारे सुझाव हैं, मुझे आप से मार्दर्शन चाहिए और हमें क्या करना चाहिए, आप हमें इस बारे में सुझाव भेजें, शुक्रवार को पांच बजे तक आपके सुझावों का इंतजार रहेगा, आप मुझे अपने सुझाव वाट्सेप कर सकते हैं, WhatsApp नमबर है 888-00-00-00-77-22, WhatsApp नमबर है 888-00-00-77-22, Email है delicm.suggestions.gmail.com email है dailycm.suggestions at gmail.com और अगर आपके पास WhatsApp नहीं है अगर आपके पास email नहीं है तो आप इस number पे phone कर सकते हैं और अपना सुझाव छोड़ सकते हैं आपके आवाज record हो जाएगी 1031 1031 डायल कीजेगा आप अपने सुझाव छोड़ सकते हैं फिलहाल एक हफ़ते के लिए हम दिल्ली के बॉर्डर सील कर रहे हैं essential services जारी रहेंगी सरकारी officers जो हैं वो आई-card के basis पे आजा सकेंगे पास लेकर आया जा सकेगा तो फिलहाल एक हफ़ते के लिए हम अपने बॉर्डर सील कर रहे हैं उसके बाद जो सुझाव आएंगे जो आप मार्क दर्शन करेंगे जो आप जैसा कहेंगे सभी के सुझावों के आधार के उपर हम expert से भी बात करेंगे और भी बहुत सारे लोगों से बात करेंगे उसके अधार पर अगले हफ़ते फिर इसके बारे में एक ठोस निरने ले पाएंगे नमस्कार